आंधी में दूसरे दिन भी प्रशासन द्वारा अतिक्रमण हटाया गया, जिसमें दुकानदारों ने सहयोग किया। आंधी में लोकायुक्त सचिवालय के आदेश के अनुसार बुधवार को जमवारामगढ़ उपखंड अधिकारी के आदेश पर प्रशासन द्वारा बिजली ग्ररेड के पास से रोड के दोनों तरफ से आठ आठ फीट चौड़ा किया गया, जिसमें शांतिपूर्ण अतिक्रमण हटाया गया। स्टेट हाईवे 55 पर लोगों ने अतिक्रमण कर रास्ते को सुकड़ा दिया था, जो आए दिन बाजार में बार बार जाम लगने से लोगों को भारी समस्या होती थी। न्यायिक मानव अधिकार परिषद के राजस्थान अध्यक्ष की ओर से जिला कलेक्टर से लेकर सभी अधिकारियों को लिखित में शिकायत दर्ज कराई, लेकिन प्रशासन व अधिकारियों ने कुछ भी कार्यवाही नहीं की। ये मामला करीब आठ वर्ष से अधिक समय से चलता आ रहा है। जब कार्यवाही नहीं हुई तो लोकायुक्त सचिवालय में शिकायत दर्ज कराई, जब जाकर जमवारामगढ़ उपखंड अधिकारी को आदेश दिया गया था कि आंधी कस्बे में स्टेट हाईवे पर से अतिक्रमण हटाया जाए। जमवारामगढ़ उपखंड अधिकारी ने आंधी ग्राम पंचायत सरपंच श्रीमती कलावती देवी शर्मा को बुधवार को जेसीबी ट्रैक्टर उपलब्ध करवाने के आदेश दिए, जिस पर ग्राम पंचायत प्रशासन ने संसाधन उपलब्ध कराए। सुबह 12 बजे से प्रशासन ने अतिक्रमण हटाने की कार्यवाही चालू की, लेकिन दुकानदारों ने स्वयं ही टीन शेड हटाने में जुट गए। किसी भी प्रकार का विरोध नहीं हुआ। आम लोगों ने प्रशासन व शिकायत करने वाले का आभार जताया कि अतिक्रमण हटने से लोगों को समय व पैसे दोनों की बचत होगी। बार बार जाम लगने से लोगों को भारी समस्या होती थी। आंधी सरपंच प्रतिनिधि राकेश कुमार शर्मा ने बताया कि आंधी कस्बे से अतिक्रमण हटाने में लोगों ने जो सहयोग किया है, मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। आज भी अतिक्रमण हटाया गया। इस अवसर पर आंधी तहसीलदार कमल शर्मा, विकास अधिकारी रमेश मीणा, आंधी ग्राम पंचायत सरपंच श्रीमती कलावती देवी शर्मा, आंधी थाना अधिकारी जयप्रकाश मील, सार्वजनिक निर्माण विभाग, राजस्व विभाग, पंचायती राज विभाग, पुलिस विभाग के अधिकारी नायब तहसीलदार हुकमचंद मीणा गिरदावर, पटवारी राजेंद्र मीणा, गिरिराज प्रसाद शर्मा, पुनीत शर्मा, मुकेश जांगिड़, पीईओ मोहनलाल शर्मा, महावीर स्वर्णकार, हरिनारायण शर्मा, सरपंच प्रतिनिधि राकेश कुमार शर्मा, पत्रकार मीडिया कर्मी रहे मौजूद। जयपुर जिला ब्यूरो चीफ सत्यनारायण शर्मा की रिपोर्ट।